खरकौन जिले में दो दिवसी करशी मेले का आयोजन होने जा रहा है जिसके लिए प्रशासनिक तोर पर तैयारियां जोरों पर चल रही है आयोजन को लेकर किसान व्यापारियों में खाथ सा उत्सा है गुरुवार को करशी अधिकारी ML चोहन व्यापारी नरेंद्र चावला सही अनेक अधिकारी और कर्मचारियों ने इस्थान का निरिक्षन किया बताय जा रहा है कि आयोजन में 50 से अधिक बीच कंपनियों के स्टोर लगेंगे साथ ही आगामी खरीब फसल की बोवाई के लिए किसानों को प्रेरित किया जाएगा इस दोरान आयजन को लेकर कयास लगाये जा रहे हैं कि आगामी समय में उन्नत खेती फसल के अलवा किसानों की आर्थिक इस्थती में निश्चित तोर पर सुधार आएगा ब्यूरो रिपोर्ट खरगाउन को क्या युद्धान रहेगा और क्या वेफ़ता रहे हैं खरीब सीजन आ रहा है उसको देखते हो यह आगन किया जा रहा है जिसमें कंपनियों की भी आवज आई रहेगी उस्टाल लगेंगे उनके और वो भी अपने बताएंगे कि उनके प्रशासन को किसानों को खरीब का सीजन आ रहा है उनके जारते देने के लिए 16 और 17 जून को किसान मेले का आउजन किया जा रहा है उसमें सारे प्रगार के कंपनियां बीच हो चार पेसे साइड हो चार फट लगर हो सबको बुलाया जा गया है और उसमें अभी जो खरीब में लगने वाले कपास है सोया है और आपको मक्का है इसकी तवाम सर्पकार की अनने तकनिकी वेग्यानिय को कि द्वार बताई जाएगी और किसानों को आमन्तिर किया गया है इसमें लगबग बीच की सारी कंपनिया है इसमें काटन है मेज है और श्याविविद है उसके साथ में फटलागे के अपनिया जो मैनमेल है जिले में काप कर रही है जिनकी इंडेस्टिव भी है उनको भी आमन्तिर किया गया है साथ में पेस्टिसाइट की प्रमो कंपनिया है हमारे जिले पेस्टिसाइट का बहुत जारा उपर होता है पेस्टिसाइट को कम करने हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले